Hello students, welcome back to my YouTube channel Study Together with Ratika, where we discuss science and maths content.
तो चलिए अब हम लोग देखते हैं दो ऐसे टर्म्स जिस पर ये पूरा चैप्टर आधारित है। एक है adolescence and the second one is puberty. ये दोनों टर्म्स की मीनिंग ऑलमोस्ट सिमिलर टाइप की है, but they are different from each other. और इन दोनों टर्म्स में डिफरेंस समझना बहुत इंपॉर्टेंट है हमारे लिए। तो हम देखेंगे puberty क्या होता है। आपने देखा होगा, आप अपने किसी फ्रेंड से अगर बहुत दिनों बाद मिलते हैं, मोस्टली आफ्टर द एज ऑफ 11 और 12, और आपको लग, देख के ऐसा लगता है कि इसकी हाइट तो बहुत ज़्यादा इंक्रीज़ हो गई है, मतलब आपको अपने आप पर ही भरोसा नहीं होता है कि इतनी हाइट इतनी जल्दी कैसे बढ़ सकती है। तो ये एक चेंज हो गया। कभी-कभी हम देखते हैं कुछ बॉयज़ और गर्ल्स में वॉइस में बहुत ज़्यादा चेंज आ जाता है, मोस्टली बॉयज़ में। कभी-कभी हम देखते हैं बॉडी की शेप में बहुत ज़्यादा चेंजेस आ गए हैं, कि इसके मूड स्विंग्स बहुत ज़्यादा हो रहे हैं। तो ये सारी चीज़ें क्या होती हैं, ये सारे चेंजेस होते हैं जो धीरे-धीरे हमें अपनी बॉडी में दिखाई देते हैं। And that point of time जब ये बॉडी में चेंजेस आना स्टार्ट होते हैं, that point is known as puberty. Puberty एक पर्टिकुलर एज है, एक पर्टिकुलर टाइम है, ठीक है। वेयर एज adolescence क्या होता है, ये पूरा एक पीरियड ऑफ लाइफ है। हमारा जो पूरा लाइफ होता है ये बहुत सारे अलग-अलग फेजेस में डिवाइडेड होता है। इन्हीं में से एक फेज़ होता है adolescence का, जिसको हम टीनेज भी कहते हैं, राइट। ऐसे बच्चे होते हैं जब 12, 13 से लेके 19 तक की जो एज होती है, this age is known as teenage, ठीक है। और इन बच्चों को कहा जाता है टीनेजर्स। तो हम देखते हैं टीनेज वाली जो एज होती है, इसमें बच्चे बहुत ज़्यादा मूड स्विंग्स होते हैं, वो इमोशनली या तो बहुत ज़्यादा हाइपर हो जाते हैं या बहुत ज़्यादा शांत हो जाते हैं, बहुत ज़्यादा उनके अंदर इनसिक्योरिटी आ सकती है, बहुत ज़्यादा वो ओवर एक्टिव हो जाते हैं। तो ये कुछ चेंजेस होते हैं जो कि हम अपनी या सिमिलर एज के दूसरे बच्चों में देखते हैं, ठीक है। तो puberty हम डिफाइन करेंगे कि एक वो पॉइंट ऑफ टाइम जब हमारे बॉडी में बहुत सारे चेंजेस आना स्टार्ट हुए हैं, दैट एज या that point is known as puberty. और adolescence एक वो पीरियड ऑफ एज है, पीरियड ऑफ लाइफ है जिसमें बहुत सारे चेंजेस आते हैं। क्योंकि puberty का मतलब ये नहीं कि सिर्फ एक चेंज आएगा, मैंने बोला अभी बहुत सारे चेंजेस आएंगे। ये सारे चेंजेस हम लोग डिस्कस करेंगे यहीं पर ही अभी, ठीक है। तो बहुत सारे चेंजेस आने वाले हैं, तो ये एक दिन में ख़त्म नहीं होगा, बहुत दिनों तक चलते हैं ये चेंजेस, ठीक है। तो this period is known as adolescence. ये मोस्टली 11 से लेके 12 एज में स्टार्ट होता है और 18 टू 19 एज तक चलता है। इसको हम टीनेज कहते हैं और इन बच्चों को एडोलेसेंट्स कहते हैं या टीनेजर्स कहते हैं, ठीक है। गर्ल्स में अगर हम adolescence देखें तो 1-2 साल पहले स्टार्ट होता है, मतलब गर्ल्स का मोस्टली 11 से स्टार्ट होता है और बॉयज़ का 12 या 13 से स्टार्ट होता है, ठीक है। But this again varies from individual to individual. सबकी बॉडी में चेंजेस अलग तरीके से, अलग स्पीड से होता है, तो उनमें जो puberty हिट करती है वो भी अलग-अलग एज में करती है, ठीक है। बट ओवरऑल 11, 12, 13 यही एज होती है, ठीक है।
तो आप इसको ऐसे भी डिफाइन कर सकते हैं, puberty वो वाली एज होती है जब कोई एक इंडिविजुअल रिप्रोडक्टिवली मैच्योर है, नाउ दिस बॉय और that girl is capable of producing a new organism. ठीक है, जब आप रिप्रोडक्टिवली मैच्योर हो चुके हैं और you can give rise to a new organism.